Hello and welcome to Yashita's kitchen. आज की हमारी स्पेशल रेसिपी है होटल स्टाइल Veg Pulao. इसे बनाने की सामग्री स्क्रीन पे दी गई है, आप नोट डाउन या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये बड़ी ही आसान रेसिपी है। इसे बनाने के लिए एक तवा गरम करें जिसमें आपको एक टेबलस्पून तेल डालना है। तेल थोड़ा गर्म होने पर एक चम्मच आपको एक टेबलस्पून धनिया डालना है, धनिया का सीड्स डालना है। पाँच आपको लौंग, सात काली मिर्च भी डालनी है। उसके बाद इसमें हम जीरा डालेंगे एक टीस्पून, आधा टीस्पून आपको इसमें सौंफ डालनी है। इसके बाद हम इसमें लहसुन, अदरक, फ्रेश कोकोनट, करी लीव्स, एक प्याज और सात से आठ आपको हरी मिर्च डालनी है। इसको अच्छे से लो फ्लेम पर आपको सेकना है। इसके बाद आपको एक हाथ भरकर धनिया पत्ता डालना है। धनिया पत्ता डालने के बाद आपको अगर फ्रेश मिंट लीव्स है, पुदीना है तो डाल सकते हैं। मैं इसमें one teaspoon dry mint leaves डालूँगी। फिर इसको आपको धीमी आंच पर तीन से पाँच मिनट के लिए अच्छे से सेकना है। देखिए ऐसे सेक जाना चाहिए। इसके बाद इसको ठंडा होने के लिए रख दें, गैस की आंच को बंद कर दें। इसको ठंडा होने देना है। ठंडा होने पर आपको इसका स्मूथ पेस्ट बनाना है। मिक्सर जार में लें और याद रखें इसका स्मूथ पेस्ट बनाना है और ठंडा होने पर ही पीसना है। फिर एक प्रेशर कुकर लेंगे जिसमें आपको डेढ़ चम्मच टेबलस्पून, डेढ़ टेबलस्पून आपको इसमें तेल लेना है। इसके बाद आपको इसमें राई डालनी है। देखिए राई डालनी है। गर्म होने पर, राई चटकने पर इसमें आपको कड़ी पत्ता यानी कि करी लीव्स डालना है, फ्रेश करी लीव्स। आप तेज पत्ता और हींग का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, यानी कि बे लीफ और हींग का इस्तेमाल कर सकते हैं, मैंने नहीं किया है। फिर इसमें आपकी मनपसंद सब्जियां डालनी है। मैंने इसमें प्याज, आलू, टमाटर, गाजर और बीन्स का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो कैप्सिकम और फ्रेश मटर भी डाल सकते हैं। मनपसंद सब्जियां डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर दें। इसके बाद जो हमने स्मूथ पेस्ट बनाया था मैं वह भी डालूंगी। थोड़ी सब्जियां आपको एक मिनट के लिए सौटे करना है। इसके बाद आपको इसमें पेस्ट डालना है। पेस्ट पूरा अच्छे से मिक्स करें, फिर थोड़ा पानी डाल के वो सब बचा कुचा जो पेस्ट है वह भी डाल दें। अब इसमें मैं हल्दी डालूंगी आधा चम्मच और लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा धनिया पाउडर। धनिया पाउडर ऑप्शनल है, चाहे तो डाल सकते हैं वरना नहीं भी डाल सकते हैं। फिर नमक डाल के इसको अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद इसमें मैंने एक कप चावल को धो के रखा था।
को इसमें डालना है। आप चाहे तो धो के थोड़ी देर के लिए 20 मिनट के लिए भिगो के भी रख सकते हैं। मैंने भिगो के नहीं रखे हैं, वो भी आप पे निर्भर करता है। इसके बाद मैं इसमें डेढ़ कप पानी डालूँगी। याद रखें, एक कप चावल में आपको डेढ़ कप पानी लेना है। फिर इसको अच्छे से मिलाएँ और नमक टेस्ट कर ले। पानी टेस्ट करेंगे तो नमक का स्वाद पता चल जाएगा। अगर कम लग रहा है तो ऐड कर सकते हैं। इसके बाद मैं थोड़ा सा पुलाव मसाला भी डालूँगी। अगर नहीं है तो नहीं डालेंगे तो भी चलेगा, बट इससे स्वाद और भी अच्छा आता है। आप पे डिपेंड करता है, चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं। इसके बाद नमक भी टेस्ट कर ले और इसको मिक्स कर ले। एक उबाल आने पर आपको एक बॉईल के लिए रुकना है। एक उबाल आने पर ढक्कन लगा दें। देखिए इसमें उबाल आ चुका है। अब मैं ढक्कन लगाऊँगी। इसमें तीन सीटी का आपको इंतज़ार करना है, दो हाई फ्लेम पे और एक लो फ्लेम पे। इससे आपके चावल अच्छे से पक भी जाएँगे और खिला खिला जैसे पुलाव होता है वैसा बन जाएगा। और याद रखें, गर्म होने पर मिक्स ना करें वरना चावल टूट जाते हैं। मैं सब दिखाने के लिए आपको बता रही हूँ। देखिए ये एकदम खिले खिले बने हैं। गर्म होने पर मिक्स करेंगे तो ये पूरे टूट जाते हैं। इसके लिए बाद में ही मिक्स करें, थोड़ा ठंडा होने पर। एकदम रेडी है। अब हम इसके साथ जो रायता बनता है वह बनाएँगे, रायता या फिर पचड़ी। इसको बनाना भी बहुत आसान है। एक कढ़ाई में आपको घी लेना है। आप तेल पसंद करते तो तेल डालें। फिर इसमें राई डालेंगे। राई चटकने पर हम जीरा भी डालेंगे, फिर कड़ी पत्ता डालेंगे और इसको रोस्ट करेंगे। फिर इसमें आपको दही डालना है। गैस की आंच को बंद कर दें। इसमें प्याज, टमाटर और खीरा जिसको फाइनली चॉप करके रखा था वह डालूँगी मैं। मैं ये कम से कम चार से पाँच लोगों के लिए बना रही हूँ। आप क्वांटिटी अपने हिसाब से देख लें। अब इसमें फ्रेश कोरिएंडर लीव्स, धनिया पत्ता भी डालूँगी। आप चाहे तो मिर्च डाल सकते हैं, पर रायते में मिर्च की ज़रूरत नहीं है। मैं इसमें नमक, थोड़ा सा जीरा पाउडर भी डालूँगी। फिर इसको आपको अच्छे से मिक्स करना है और गर्मा गर्म पुलाव के साथ इसको आप सर्व कर सकते हैं। देखिए रायता भी एकदम तैयार है। कितना इजी है, झटपट बन जाता है। सुबह ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं, रात में डिनर में भी एंजॉय कर सकते हैं। पुलाव और पचड़ी यानी कि रायता तैयार है होटल स्टाइल। मेरी रेसिपी कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।